Hi friends, welcome back to my channel Helpi Neha. आज की वीडियो में हम बात करेंगे SOF Olympiad के pattern के बारे में कि क्या इसके एग्जाम का pattern है। जी हाँ गाइस, अगर आप एक स्टूडेंट हो और Olympiad exam की तैयारी कर रहे हो या फिर एक पेरेंट हो और या टीचर हो और Olympiad exam के बारे में सारे इन्फॉर्मेशन जानना चाहते हो तो आज का वीडियो सिर्फ आपके लिए है, जिसमें कि हम बात करने वाले हैं Olympiad exam के pattern के बारे में और उसके जो सब्जेक्ट का जो pattern होता है उसके बारे में भी। अगर आप मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। मेरे चैनल में ऐसे बहुत सारे वीडियोस बने हुए हैं जो कि आपकी हेल्प कर सकते हैं। किसी भी क्वेश्चन का जवाब तुरंत चाहते हो तो प्लीज़ मुझे इंस्टाग्राम में ज़रूर फॉलो करिए, जहाँ पे आपको हर क्वेश्चन का जवाब ईजिली मिल सकता है, इंस्टेंट मिल सकता है। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करिए। Let's start the video. SOF Olympiad exams जो होते हैं ये बहुत ही प्रेस्टीजियस एग्जाम्स है जो कि स्टूडेंट्स के स्किल्स को और प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी को टेस्ट करता है और उसकी नॉलेज को भी टेस्ट करता है कि कितने स्टूडेंट ने कितना डीपली सब्जेक्ट को पढ़ा हुआ है। एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है और जो बच्चे इसमें टॉप रैंक को सिक्योर करते हैं, टॉप रैंक लाते हैं, उसमें उनको बहुत सारे अवार्ड्स और मॉनेटरी प्राइज भी दिए जाते हैं। तो SOF Olympiad जो है इनका मेन एम ये होता है कि कैसे एजुकेशन की एक्सीलेंस को प्रमोट करें, कैसे एजुकेशन को अच्छे से अच्छे और बेहतर बनाएं, जिससे बच्चे को आगे अगर वो किसी भी कंपटीशन में बैठते हैं तो उनको वहाँ पे एग्ज़ाम को सॉल्व करने में या कोई भी पेपर को देने में, एग्ज़ाम क्लियर करने में कोई भी परेशानी ना आए। तो ये इनका मेन एम होता है। ये आप जानते हैं कि क्या इसका pattern होता है। Olympiad एग्जाम्स जो SOF के द्वारा करवाया जाता है ये बेसिकली दो राउंड में होता है, पहला first level and level second. तो फर्स्ट लेवल के जो एग्जाम्स होते हैं ये स्कूल में ही ऑर्गेनाइज करवाए जाते हैं, मतलब स्कूल में ही इनके सेंटर होते हैं और इनमें जिसमें जितने भी क्वेश्चन आते हैं वो सारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस ही आते हैं। ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो होते हैं ये दो सेट्स में डिवाइड होते हैं, यानी सेट ए और सेट बी। तो ये इसमें 35 क्वेश्चंस होते हैं, लेकिन स्टूडेंट को सॉल्व करने के लिए 60 मिनट्स दिए जाते हैं, यानी एक घंटे में आपको 35 क्वेश्चन सॉल्व करने होंगे। और इसमें एक सही आंसर का वन मार्क मिलता है और इसमें अगर आप कोई भी क्वेश्चन गलत करते हो तो उसमें कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं होती है। क्वेश्चन का जो आने का जो pattern होता है वो स्पेसिफिकली ऐसा होता है कि जो बच्चे हैं वो कंसेप्ट को समझें, कितना आपने सब्जेक्ट को थॉरली पढ़ा है तो आपका कंसेप्ट कितना क्लियर है, उस तरह से इसके पेपर को डिज़ाइन किया जाता है। तो जो बच्चे इस फर्स्ट लेवल में टॉप स्कोर टॉप रैंक लाते हैं, यानी कि अच्छा स्कोर लाके जो टॉप रैंक में आते हैं, वही बच्चे लेवल सेकंड को दे सकते हैं। तो फर्स्ट लेवल में वो school level, zone level and state level पे बच्चों को निकालते हैं। जो रैंक है वो उस तरह से बच्चों को तीन स्टेट, जोनल और स्कूल लेवल पे देते हैं और जो बच्चे इनमें अच्छे ही रैंक लाते हैं वही सेकंड लेवल को देते हैं। तो सेकंड लेवल का जो एग्जाम होता है वो फर्स्ट लेवल से बहुत ही डिफिकल्ट होता है, मतलब उसके अगर हम कंपैरिजन में करेंगे तो उसके जो क्वेश्चंस होते हैं वो और हार्ड होते हैं। इसमें 50 क्वेश्चंस होते हैं और आपको एक घंटे में ही सॉल्व करना होता है। इसमें भी कोई निगेटिव मार्किंग नहीं होती है और सही जो आप आंसर करते हो उसका वन मार्क आपको मिलता है। तो सेकेंड लेवल में जितने भी क्वेश्चंस आते हैं वो कुछ इस तरह से होते हैं कि मतलब आप रटने से सॉल्व ना कर पाओ, बल्कि आप अपनी रियल लाइफ सिचुएशन से उसको कैसे रिलेट करते हो। तो यानी मैंने पहले भी बताया कि Olympiad के जितने भी क्वेश्चंस आते हैं वो आपको कॉन्सेप्ट के बेसिस पे पूछते हैं, ना कि सिर्फ आप रटने से। अगर आप रट लेते हो तो आप कभी भी Olympiad को क्लियर नहीं कर पाओगे। तो सब्जेक्ट को कितना थॉरली आपने पढ़ा है, कितना आपका कंसेप्ट क्लियर है, उसी के अकॉर्डिंग सारे क्वेश्चंस को दिया जाता है एग्जाम में और उसी तरह से जो इसका पेपर है वो डिज़ाइन किया जाता है। तो अब जानते हैं कि सब्जेक्ट वाइज pattern क्या है, यानी अगर आप मैथ्स का एग्जाम देना चाहते हो या आप इंग्लिश का देना चाहते हो या साइंस का देना चाहते हो तो उसका क्या exam pattern है। तो पहले बात करते हैं हम मैथमेटिक्स की। तो मैथ्स में क्या होता है, इसमें भी लेवल फर्स्ट और लेवल सेकंड में 50 क्वेश्चंस आते हैं, जिसमें कि आपके मोस्टली अलजेब्रा, ज्योमेट्री और अर्थमेटिक के क्वेश्चंस आते हैं। तो वो आपको इस तरह से सॉल्व करने होंगे। तो अब बात करते हैं साइंस की। तो अगर आप साइंस के एग्जाम दे रहे हो तो उसमें भी लेवल फर्स्ट और लेवल सेकंड में 50 क्वेश्चंस ही आते हैं। मोस्टली इसमें जो क्वेश्चंस होते हैं वो फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी के आते हैं। अब बात करते हैं इंग्लिश के। इंग्लिश के एग्जाम अगर आप SOF Olympiad का देना चाहते हो तो इसमें 60 क्वेश्चन आते हैं। उसमें आपको ग्रामर, कॉम्प्रिहेंशन, ये सारी चीज़ें और आपको अच्छे से आनी चाहिए, तभी आप इंग्लिश का एग्ज़ाम दे सकते हो और क्लियर कर सकते हो। रिवार्डिंग चैलेंजिंग एग्ज़ाम है जो कि बच्चों की प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल को टेस्ट करता है और आप में कितनी क्षमता है किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करने की और किसी कंपटीशन के एग्जाम को क्लियर करने की, ये एबिलिटी आपको SOF Olympiad बताता है। pattern आप जान चुके हो और अगर pattern वाइज तैयारी करते हो तो आप SOF Olympiad को एक अच्छी रैंक से क्लियर कर सकते हो और अपनी तैयारी का जो लेवल है, अपनी पढ़ाई का जो लेवल है वो आप इजीली जान सकते हो। आपकी Olympiad की तैयारी कैसी चल रही है, अगर आप उसमें इंटरेस्टेड हो, अगर आप देना चाहते हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और अगर Olympiad exam से रिलेटेड आपका कोई भी क्वेश्चन है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन पे ज़रूर डालिए, कमेंट में मुझे ज़रूर बताइए। और हाँ, इंस्टाग्राम में फॉलो ज़रूर करिए, क्योंकि अगर आप इंस्टाग्राम में फॉलो करते हो तो आप मुझसे कोई भी क्वेश्चन हो तो आप उसका तुरंत जवाब पा सकते हो। तो वहाँ पे आप मुझे फॉलो करिए और वहाँ पे आप मुझसे कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हो। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो ज़रूर बताना। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर करना। और हाँ, लास्ट में बस यही कहूँगी कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, क्योंकि अगर आप इस तरह के और भी वीडियोस चाहते हो कि आपको सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें और आपको अगर कोई भी दिक्कत आ रही हो अपनी प्रिपरेशन में, अपने पैटर्न को समझने में, तो आपको ईजिली समझ में आ जाए। तो आज के लिए इतना ही। Thanks for watching, bye bye.